करनाटक में पिछले चार दिन से जबरदस तरीके से होर्स ट्रेडिंग का खेल चल रहा है हैरानी की बात ये कि हर पार्टी एक दूसरे पर खरीद फरोक्त का आरोप लगा रही है क्या करनाटक में कोई बड़ा उलट्थेर होने वाला है क्या कुमार स्वामी की सरकार पर खत्रा मडरा रहा है ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि करनाटक में हर दल अपने अपने विधायकों को छिपाता हुआ फिर रहा है पीजेपी के विधायक गुरुग्राम में है, कॉंग्रेस के विधायक मुंबई में है और कुछ विधायक पाला भी बदलने लगे है करनाटक के सियासी नाटक में एक बड़ा मोड आ चुका है, तो निर्दली विधायकों ने कॉंग्रेस जेडियेस की सरकार से समर्थन वापस ले लिया है तो राज्जी की सियासत करमा गई, कॉंग्रेस और कुमार स्वामी पीजेपी पर आरोप लगा रहे हैं एच नागेश और आर शंकर, ये वो दो निर्दली विधायक हैं, जो एक दिन पहले तक कॉंग्रेस जेडियेस सरकार का हिस्सा थे लेकिन अब उन्होंने समर्थन वापसी का एलान कर दिया है पिशले तीन दिन से चल रही सियासी गहमागिमी के बीच, कॉंग्रेस और जेडियेस अलट है करनाटक में कॉंग्रेस के प्रभारी केसी वेणु गोपाल बैठक कर रहे हैं, अपने विधायकों की एक जूटता का दावा कर रहे हैं बीजेपी पर हमलावर है, तो कुमार स्वामी भी हमलावर है दावा है कि उन्हें एक होटल में रखा गया है, वैसे तो रववार को अमिश्यां से मुलाकात भी होनी थी, लेकिन अब तक ये भेट नहीं हो सकी है और पीजेपी अब आरोप लगा रही है, ये कॉंग्रेस उनके विधायकों को तोड़ना चाहती है दोनों और से आरोपों के तीर चल रहे हैं, हाला कि फिलाल सरकार पर संकट नहीं दिखता कि पीजेपी सरकार के खिलाप अविश्वास प्रस्ताव भी ला सकती है और इसी बात को लेकर करनाटक में राजनीती पूरे उफान पर है इसका दावा है कि सब कुछ ठीक है, लेकिन जिस तरह से कॉंग्रेस देताओं के बीच बैठकों का दौर चल रहा है उसे साफ होता है कि कॉंग्रेस के बीतर उठा बवाल दिन बदिन गहराता ही जा रहा है वीडियो जनर्लिस मोनीश के सात्यासर मुश्टाक, न्यूज नेशन, बैंगलोरू